हाय फ्रेंड्स, मैं हूं आसमा और आज मैं बनाऊंगी nankhatai की रेसिपी। फ्रेंड्स, ये nankhatai बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी और इसे हम बिना ओवन के बनाएंगे। मैं इसको इडली स्टैंड में भी बना के दिखाऊंगी और कढ़ाई में भी इसको बना के दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, मुंह में घुल जाने वाली एकदम बेकरी स्टाइल में ये nankhatai बनके तैयार होगी। तो फ्रेंड्स, अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए तो प्लीज़ रेसिपी को एक लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। nankhatai बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बाउल में लेंगे एक कटोरी मैदा। तो फ्रेंड्स, इसमें मेज़रमेंट बहुत ज़रूरी है। आप कोई भी कटोरी या कप ले लीजिए, उसी से हम सारा मेज़रमेंट करेंगे। तो आधा कटोरी यहाँ पे ले लिया है हमने बेसन। तो एक कटोरी मैदा, आधा कटोरी बेसन और एक चौथाई चम्मच लेंगे यहाँ पे हम सूजी। तो इस तीनों चीज़ों को अच्छे से एक बार मिला लेंगे। तो यहाँ पे मैं तीनों चीज़ों को एक बार मिला लूँगी। और फ्रेंड्स, मैंने इनको पहले ही अलग अलग से छान के रख लिया था। अगर आप चाहो तो यहाँ पे तीनों चीज़ों को एक साथ मिक्स करके और इसको छान लीजिए। छानना बहुत ज़रूरी है। तो बस यहाँ पे सारा मैं एक साथ इसको मिक्स करके एक साइड में रख दूँगी इसको अभी। तो बस अभी आगे की तैयारी करते हैं। तो अभी मैंने फिर से एक बाउल ले लिया है, इसमें मैं डालूँगी आधा कटोरी घी। तो फ्रेंड्स, ये इसी कटोरी से मैं सारा मेजरमेंट कर रही हूँ। तो यहाँ पे आधा कटोरी हम घी ले रहे हैं और इसको किसी चम्मच से या विस्कर से इस तरह से हम इसको दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंट लेंगे, जब तक इसका थोड़ा सा कलर लाइट नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, अभी आप देख रहे हो इसका कलर येलो है यहाँ पे, और इसको दो तीन मिनट अच्छे से फेंटने के बाद में इसका एकदम कलर बदल जाएगा। तो यहाँ पे ये देखिए फ्रेंड्स, अच्छे से मैंने इसको दो तीन मिनट के लिए फेंट लिया है तो कलर एकदम लाइट हो गया है। तो बस अभी हमें इसमें डालना है चीनी। तो यहाँ पे एक कटोरी चीनी, ये देखिए सारा मेज़रमेंट मैं इसी कटोरी से कर रही हूँ, इसीलिए मेज़रमेंट बहुत ज़रूरी है इस रेसिपी में। तो बस यहाँ पे एक कटोरी चीनी मैंने ये पीस के ग्राइंडिंग जार में और इसका पाउडर ले लिया है। तो इन दोनों चीज़ों को अच्छे से यहाँ पे फेंटेंगे हम, कम से कम चार पाँच मिनट तक इसे फेंटना है, तभी हमारी nankhatai एकदम बेकरी के जैसी बन के तैयार होगी, अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बनेगी। तो फ्रेंड्स, इसको यहाँ पे थोड़ी सी मेहनत करनी ज़रूरी है क्योंकि चार पाँच मिनट तक इसे हमें बहुत ही अच्छे से फेंटना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आप इसका कलर देख सकते हो, इसे चार पाँच मिनट मुझे फेंटते हुए हो गए हैं और कितनी ज़्यादा फ्लफी हो गई है। तो फ्रेंड्स, अभी कैसे पता चलेगा कि ये हमारी अच्छे से इसको हमने फेंट लिया है या नहीं, तो इसका पता लगाने के लिए एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लेंगे और इसमें थोड़ा सा बैटर हम यहाँ पे एक ड्रॉप्स डाल के देख लेंगे। अगर इसके ऊपर रहेगी तो हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से फेंटा है हमने, और अगर नीचे डूब जाएगा तो बैटर अभी और फेंटना बाकी है। तो ये देखिए बिल्कुल ऊपर ही तैर रही है पानी के। तो यहाँ पे हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से बनके तैयार है। तो अभी हम इसमें डाल देते हैं जो हमने मैदा, बेसन और सूजी को मिक्स करके रखा हुआ था, तो वो मैं इसमें यहाँ पे डाल दूँगी। तो पहले मैं यहाँ पे थोड़ा आधा डाल रही हूँ, अभी थोड़ा सा इसको मिक्स कर लूँगी। तो बस अभी इसको मैंने अच्छे से थोड़ा सा मिक्स कर लिया और बाकी का भी जो बचा हुआ है वो भी मैं इसमें डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमें दूध या पानी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, बस इसी तरह इसको मिलाना है। तो ये देखिए मैं बिल्कुल अच्छे से इसी तरह से बिना पानी बिना दूध के इसको ऐसे ही मिक्स कर लूँगी। तो अभी इसमें यहाँ पे देखिए अभी मैं डालूँगी इसमें थोड़ा सा नमक, बिल्कुल वन पिंच नमक डालना है हमें, बिल्कुल एक पिंच ज़रा सा, क्योंकि मीठे में अगर थोड़ा सा नमक डालते हैं तो टेस्ट ज़्यादा अच्छा लगता है। इसके साथ में यहाँ पे मैं एक चौथाई चम्मच डाल दूँगी इसमें बेकिंग सोडा, यानी मीठा सोडा, खाने वाला सोडा। और उसके साथ में वन फोर्थ चम्मच हम इसमें डालेंगे बेकिंग पाउडर। तो बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर बिल्कुल अलग अलग होता है। ये देखिए इस तरह का मिलता है ये बेकिंग पाउडर। तो इसको भी हम एक चौथाई चम्मच डालेंगे। तो बस ये भी यहाँ पे देखिए एक चौथाई चम्मच है, इसको भी मैं इसमें डाल दूंगी और इसको एक बार अच्छे से तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसको आटे की तरह नहीं गूंदना हमें, टाइट हाथ से बिल्कुल हल्का हल्का एकदम मिलाना है, इसे ज़ोर लगा के नहीं गूंदना है, बिल्कुल बस मिलाना है इसको हमें। तो फ्रेंड्स अगर आपको यहाँ पे लगता है कि आपका बैटर थोड़ा सा बिखर रहा है, उसके लिए आपको एक दो चम्मच घी अलग से फेंट के इसमें मिक्स कर लेना है। लेकिन फ्रेंड्स अगर आप वीडियो को अच्छे से देखोगे तो उसकी बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी और एक ही बार में आपकी nankhatai बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे मैं इसको दस मिनट के लिए फ्रिज में रख दूँगी और मैं इसको फ्रिज में क्यों रखूँगी वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊँगी। तो यहाँ पे मैंने इडली मेकर ले लिया है और उसमें यहाँ पे मैं नमक डाल दूँगी। तो फ्रेंड्स ये मेरा पुराना नमक है, इसको जब भी मैं कुछ बेक करती हूँ केक वगैरह तो इसको डाल लेती हूँ और फिर मैं जब ये ठंडा हो जाता है तो इसको फिर एक डब्बे में भर के रख लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने नमक डाल दिया है और यहाँ पे इसको दस मिनट के लिए हम प्री हीट होने के लिए रख देंगे। तो तब तक यहाँ पे देखिए मैंने फ्रिज से अभी इसको निकाल लिया है। तो अभी इसकी हम यहाँ पे nankhatai बनानी शुरू करेंगे। तो फ्रेंड्स आपको जितनी बड़ी छोटी बनानी है उतना ही आप इसमें से पोर्शन ले लीजिए। तो बस यहाँ पे ये देखिए इस तरह से हम गोल कर लेंगे और इसे बिल्कुल भी एकदम फ्लैट नहीं करना है, चपटा, बस बिल्कुल एकदम लड्डू की तरह रखेंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैं एक इडली स्टैंड के अंदर रख लूँगी। तो अभी एक और मैं आपको बना के दिखाती हूँ। तो बस हल्का सा हम जितनी बड़ी भी हमें यहाँ पे बनानी है nankhatai, तो इस तरह से ये देखिए बिल्कुल आराम से गोल कर लेंगे इसको। और मैं यहाँ पे सारी बना के रख लूँगी। तो दस मिनट हो चुके हैं और यहाँ पे बर्तन भी हमारा अच्छे से प्री हीट हो चुका है। तो फ्रेंड्स इसको हम इडली स्टैंड में बना रहे हैं तो नीचे वाले खाने में नहीं बनाना हमें, इसे ऊपर वाली प्लेट में रखना है क्योंकि नीचे बहुत ज़्यादा हीट लगती है, इसीलिए नीचे की जल जाती है। तो बस यहाँ पे मैं थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स लगा दूंगी इसके ऊपर से।
और इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए हम इसको रख देंगे। पंद्रह मिनट में बनके तैयार हो जाती है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पे एकदम स्लो रखना है। तो फ्रेंड्स सबके पास इडली मेकर नहीं होता है तो हम इस, इसको कढ़ाई में बना के दिखाऊंगी। उसके लिए भी मैंने यहाँ पे नमक डाल लिया है और एक स्टैंड रख दिया है। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो एक प्लेट उल्टी करके रख दीजिए। अगर आप नमक नहीं डालना चाहते हो तो बिना नमक के भी आप इसको ऐसे ही बना सकते हो। एक प्लेट में मैंने यहाँ पे फॉइल पेपर लगा के और उसके ऊपर रख दिए हैं। तो फ्रेंड्स इसको दूर दूर रखना है, एकदम पास नहीं रखना है, क्योंकि जब हम इसे बेक करते हैं तो ये साइज़ में बड़ी हो जाती हैं। तो बस इसको भी मैंने यहाँ पे ढक दिया है। फ्रेंड्स मैं आपको एक बार फिर से याद दिला रही हूँ कि गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखना है हमें, मीडियम या हाई नहीं रखना है, वरना तो ये नीचे से जल्दी जल जाएंगी। तो अगर आप इसमें कोई डिज़ाइन बनाना चाहते हो तो वो भी इस तरह से बना सकते हो। ये देखिए आप कोई भी इसमें डिज़ाइन भी बना सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया सा यहाँ पे डिज़ाइन बना हुआ है हमारा। तो मैंने एक कटोरी से ही काफ़ी सारी हमारी बनके तैयार हो जाती हैं। तो बीस मिनट के बाद में मैं यहाँ पे खोल के इसको चेक कर रही हूँ। तो आप नीचे से देख सकते देख सकते हो फ्रेंड्स, ये कलर ही बता रहा है कि नीचे से सिक चुकी है अच्छे से। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अभी इसको हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसको मैं बाहर निकाल लूँगी। तो बस इसको आराम से बाहर निकाल लेना है और इसे बिल्कुल भी अभी हमें नहीं छूना है गरम गरम में, क्योंकि अगर हम इसे गरम में अभी छुएंगे तो ये पूरी बिखर जाएगी। पूरा अच्छे से ठंडा होने के बाद में हम इसे निकालेंगे। तो इधर कढ़ाई वाली भी हमारी बनके तैयार हो चुकी हैं। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी बढ़िया, ये इडली स्टैंड से भी ज़्यादा कढ़ाई में बनके अच्छी हुई है। आप देख सकते हो कितने बढ़िया से इसमें क्रैक बने हैं। तो ये फ्रेंड्स ये क्रैक तभी आते हैं जब हम फ्रिज से ठंडा ठंडा निकाल के और गरम गरम इसको बनाते हैं तो इसमें क्रैक पड़ जाते हैं। तो आप नीचे से देख सकते हो ये हमारी इडली स्टैंड वाली हैं और ये फ्रेंड्स कढ़ाई में बना के तैयार की हैं। तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा बढ़िया एकदम बेकरी के जैसी यहाँ पे हमारी nankhatai बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स अभी मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि अंदर से कितनी ज़्यादा सॉफ्ट बनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा एकदम बिखर रही है तोड़ते ही, आप देख सकते हो बिल्कुल जैसे एकदम बेकरी में बनती है ना, बिल्कुल उसी तरह से बन के तैयार हुई है, बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाली। तो ये देखिए फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सी हमारी nankhatai की रेसिपी बन के तैयार है। फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आपको रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अगर रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें।